खबर, दिल्ली जल मंत्री आतिशी के अनशन का आज तीसरा दिन है। 2 दिन से वो अनशन पर थी और आज भी अनशन पर बैठी हैं, यानी तीसरे दिन भी अनशन जारी है। और आतिशी ने वीडियो मैसेज इस दौरान जारी किया है। हरियाणा के हथिनी कुंड में पानी भरा हुआ है। उन्होंने बताया दिल्ली के हक का पानी हरियाणा सरकार ने जिस पर ताला लगा दिया है। हथिनी कुंड का उन्होंने जिक्र किया और कहा कि वहां पानी भरा हुआ है, दिल्ली को पानी मिलने तक अनशन चलता रहेगा। दिल्ली की जल मंत्री आतिशी जो कि लगातार अनशन पर बैठी हुई हैं, उन्होंने वीडियो मैसेज जारी किया है और बताया कि हरियाणा से दिल्ली के हक का पानी नहीं मिल रहा है। हथिनी कुंड में पानी भरा हुआ है लेकिन दिल्ली तक नहीं पहुंच रहा। वहीं दिल्ली के जल मंत्री आतिशी के स्वास्थ्य से जुड़ी भी एक बड़ी जानकारी मिल रही है। आतिशी के स्वास्थ्य में गिरावट आ गई है। आम आदमी पार्टी की ओर से कहा जा रहा है आतिशी का कीटोन लेवल पॉजिटिव आया है। ब्लड प्रेशर और शुगर लेवल में भी गिरावट आई है। आम आदमी पार्टी ये बता रही है कि आतिशी का स्वास्थ्य बिगड़ रहा है, तबीयत खराब हो रही है, क्योंकि 3 दिन से लगातार वो अनशन पर बैठी हैं और अनिश्चितकालीन अनशन का उन्होंने ऐलान किया है। और ये कह रही हैं कि उनके पास कोई विकल्प बचा नहीं है। दिल्ली की जनता की उन्हें चिंता है, जितना परेशानी इस वक्त हो रही है दिल्ली की जनता को, पानी नहीं मिल पा रहा है और इसके लिए हरियाणा सरकार को वो जिम्मेदार ठहरा रही हैं। 3 दिन से लगातार अनशन पर हैं। आम आदमी पार्टी ये कह रही है कि उनकी सेहत बिगड़ती जा रही है।
आज मेरे अनिश्चितकालीन अनशन का तीसरा दिन है। मैं इस अनशन पे इसलिए बैठी हूँ क्योंकि दिल्ली में पानी का बहुत संकट है। दिल्ली में पानी की बहुत कमी है। दिल्ली में अपना पानी नहीं है, दिल्ली का सारा पानी पड़ोसी राज्यों से आता है। लेकिन पिछले 3 हफ्ते से हरियाणा ने अपना पानी कम कर दिया है, वो दिल्ली को पानी दे नहीं रहे। हरियाणा सरकार कहती है कि हमारे पास पानी ही नहीं है, हम दिल्ली को पानी कहाँ से दे दें। लेकिन कल बहुत सारे पत्रकार हथनी कुंड बराज गए, जहाँ से दिल्ली के लिए पानी छोड़ा जाता है। वहाँ पे सबने फ़ोटो ली, वीडियो दिखाई और उसमें साफ साफ दिख रहा है कि हथनी कुंड बराज में पानी है, उसमें पानी भरा हुआ है, लेकिन जिन गेट से दिल्ली के लिए पानी छोड़ा जाता है उस गेट को बंद किया गया है, वहाँ से पानी नहीं छोड़ा जा रहा है। जब तक हरियाणा सरकार दिल्ली वालों को अपने हक का पानी नहीं देगी, जब तक हथनी कुंड बराज के गेट नहीं खोलेगी, तब तक ये अनिश्चितकालीन अनशन जारी रहेगा।
दिल्ली को 100 MGD कम पानी हरियाणा की ओर से मिल रहा है, जिससे कि 24 लाख से ज्यादा जो दिल्ली वासी हैं वो परेशान हैं। पानी की किल्लत से इस वक्त मुखातिब हैं और इसीलिए आतिशी लगातार अनशन कर रही हैं। हमारे साथ शुभ राणा इस वक्त जुड़ रही हैं, संवाददाता ग्राउंड जीरो से लाइव हैं। शुभ, क्योंकि आतिशी 3 दिन से अनशन पर हैं, उनकी सेहत बिगड़ रही है, आम आदमी पार्टी ये बता रही है, और आतिशी वीडियो मैसेज के जरिए बताती हैं कि हरियाणा सरकार ने पानी जो दिल्ली के अधिकार का है उसको रोका हुआ है और हथिनी कुंड का उन्होंने जिक्र किया कि वहां पर पानी भरा हुआ है लेकिन दिल्ली तक नहीं आने दिया जा रहा। ये अनशन कब तक चलेगा और उनकी सेहत भी लगातार बिगड़ रही है, क्या स्ट्रेटजी आगे आने वाले वक्त में होगी आम आदमी पार्टी की?
जी देखिए, बिल्कुल जिस तरीके का ऐलान आतिशी की तरफ से किया गया था, क्योंकि देखिए नाम इसको आमरण अनशन दिया गया है, यानी ये अनशन जब तक चलेगा जब तक मांगे पूरी ना हो। और देखिए मैं आपको तस्वीर ग्राउंड जीरो पर तस्वीरें दिखाना चाहूंगी जहां ये अनशन चल रहा है। हालांकि अभी आपको आतिशी मौजूद नहीं दिखेंगी, लेकिन सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि कुछ ही देर में आतिशी के साथ साथ सुनीता केजरीवाल भी मंच पर आपको मौजूद दिखेंगी। और देखिए गांधी जी की जो मूर्ति है, गांधी जी की जो फोटो है वो जरूर लगाई गई है और आपके जो सपोर्टर्स हैं, आपके जो एमएलएज हैं वो आपको अभी लिहाजा तस्वीरों में मौजूद दिखेंगे। और कुछ ही देर में Sanjay Singh के साथ साथ आतिशी और सुनीता केजरीवाल भी आपको मंच पर मौजूद दिखेंगे। लेकिन देखिए एक जो बात साफ आम आदमी पार्टी की तरफ से कही जा रही है कि जब तक हरियाणा से पानी नहीं आएगा तब तक ये जो अनशन है वो चलता रहेगा। हालांकि आज अगर Sanjay Singh की बात की जाए, आज एक 10 मेंबर्स की मीटिंग भी हुई थी एलजी वीके सक्सेना के साथ। और देखिए सौरभ भारद्वाज की तरफ से कहा गया कि उन्होंने एलजी के सामने बात रखी कि हरियाणा सरकार से वो ये दरख्वास्त करें कि दिल्ली वालों को पर्याप्त पानी दिया जाए, ये बात भी उनकी तरफ से रखी गई। और देखिए Sanjay Singh की ने ट्वीट करके ये कहा कि आतिशी को डॉक्टर्स ने सलाह दी है कि आमरण अनशन खत्म करें क्योंकि उनकी जो सेहत है वो लगातार बिगड़ती जा रही है, क्योंकि देखिए 3 दिनों से उन्होंने कुछ खाया नहीं है, ये आम आदमी पार्टी का लगातार दावा है। और देखिए 3 दिनों से क्योंकि आमरण अनशन चल रहा है और वो अपनी जिद पर बैठी है कि जब तक दिल्ली वालों को पानी नहीं मिलेगा तब तक ये जो अनशन है वो चलता रहेगा। लिहाजा तीसरा दिन है इस सत्याग्रह का और आप तस्वीरें देख सकती हैं। हालांकि अभी आम आदमी पार्टी के समर्थक जो है वो यहाँ मौजूद है।
शुभ, लेकिन इस सत्याग्रह से दिल्ली की जनता को तो कोई लाभ नहीं होगा। सत्याग्रह के जरिए अगर कोई समाधान निकलता तो शायद आतिशी पहले ही सत्याग्रह शुरू कर देती, लेकिन ये तो आपसी समन्वय से ही समाधान निकल पाएगा। आप ये बताइए कि चंडीगढ़ जब जल बोर्ड के अधिकारी पहुंचे थे, क्या बातचीत हुई, क्या कोशिशें की जा रही हैं इस संबंध में कि ताकि जो जनता को परेशानी हो रही है वो ना होने पाए?
जी देखिए बिल्कुल अगर इसके बीच में कोई पिस रहा है तो वो लिहाजा जनता है, क्योंकि देखिए हम लगातार ग्राउंड रिपोर्ट्स भी फाइल करते हैं जिसमें चाहे बात संजय कैंप की हो, तमाम दिल्ली के ऐसे इलाके हैं जहां पानी की किल्लत हो रही है। हालांकि एक मीटिंग भी हुई थी चंडीगढ़ में जिसको लेकर यह दरख्वास्त की गई कि हरियाणा की तरफ से हथनीकुंड बैराज की तरफ से पानी छोड़ा जाए, क्योंकि देखिए पानी जिस तरीके से आम आदमी पार्टी के जो मंत्री हैं वो लगातार दावा कर रहे हैं कि कम से कम जो पर्याप्त पानी है दिल्ली की जनता को जो मिलना चाहिए वो उस हिसाब से नहीं मिल रहा। तो देखिए लगातार मीटिंग्स भी हो रही है। जो आज की मीटिंग हुई वो दिल्ली के LG VK Saxena से हुई, उससे पहले जो चंडीगढ़ में भी मीटिंग हुई थी उन मीटिंग्स के जरिए भी समाधान निकालने की कोशिश जरूर की जा रही थी। लेकिन देखिए एक बात बिल्कुल ध्यान देने वाली है, क्योंकि देखिए 28 तारीख से जो मौसम है वो बदलेगा, बारिश का मौसम होगा। तो ऐसे में एक ये भी कयास लगाया जा रहा है, क्योंकि देखिए सौरभ भारद्वाज की तरफ से आज ये बयान दिया गया कि जब बारिश का मौसम आएगा 28 तारीख के बाद जब बारिश दस्तक देगी तो जो हथनीकुंड बैराज है जहां से हरियाणा की तरफ से पानी आता है वहां पानी का ओवरफ्लो भी हो सकता है।
जी
तो ऐसे में हरियाणा को 28 तारीख के बाद पानी देना ही पड़ेगा। तो आपको याद होगा पिछले साल जब पानी का ओवरफ्लो हुआ था तो दिल्ली में बाढ़ जैसी स्थिति आ गई थी, लेकिन इस बार क्योंकि पानी की किल्लत पहले ही है और जिस तरीके से आम आदमी पार्टी लगातार इस मुद्दे को लेकर हमलावर है, केंद्र सरकार पर हमलावर है, क्योंकि बार बार ये बात कही जा रही है कि जब तक हरियाणा सरकार की तरफ से पानी नहीं आएगा दिल्ली की जनता लिहाजा इसी दिक्कत से जूझती रहेगी।
हाँ।
जी।
दिल्ली और हरियाणा सरकार की आपसी नूरा कुश्ती में दिल्ली की जनता पिस रही है, परेशान हो रही है, लेकिन ये कहा जा रहा है कि समाधान निकालने के प्रयास भी हो रहे हैं, बातचीत का सिलसिला चल रहा है। आप रहिएगा शुभ हमारे साथ। एक और बड़ी जानकारी मिल रही है, दरअसल आम आदमी पार्टी के नेताओं ने LG VK Saxena से मुलाकात की है और हरियाणा।